हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा अपना bank audit का experience. I think Rahul ने मेरे से बोला था, कमेंट आया था कि राहुल ने बोला था कि आप bank audit पे आपका experience जो रहा है उसके बारे में थोड़ी सी कुछ शेयर करिए। तो आज मैं अपना bank audit का experience शेयर करूँगा कि क्या हुआ था। तो फर्स्ट bank audit था मेरा। bank audit जो होते हैं कई प्रकार के होते हैं, जैसे आपने सुना होगा कंकरेंट ऑडिट होते हैं बैंक के अंदर, स्टैट ऑडिट होते हैं। तो बेसिकली जो मेरा ऑडिट था वो था Revenue audit. तो मतलब Revenue audit में क्या होता है बैंक के, कि वहाँ पर जाके आपको ये चेक करना पड़ता है जो कंपनी के रेवेन्यू है वो ठीक से रिकॉग्नाइज हो रहे हैं नहीं हो रहे, अकॉर्डिंग टू द जो गाइडलाइंस है बैंक की जो हेड ऑफिस से रिलीज होती है। हर अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स की जो हेड ऑफिस होता है वहाँ से गाइडलाइंस रिलीज होती है, ठीक है। तो जैसे अगर मान लो एसबीआई है तो एसबीआई के हेड ऑफिस से रिलीज होगी कि आपको ये सारी चीज़ें इंश्योर करनी है। अब जैसे हेड ऑफिस जब एसबीआई किसके अंडर में आता है, वो आरबीआई के अंडर में आता है। तो आरबीआई कुछ चीज़ बोलता है, जैसे क्या होता है कि आरबीआई की तरफ से कुछ चीज़ें डिफाइंड होती है। तो जैसे बेस रेट है तो बेस रेट जो होता है वो डिफाइंड होता है, उसके ओवर एंड अबव जो भी बैंक होता है वो आ, वो चार्ज कर सकता है। तो मेरे को तो bank audit करे हुए काफ़ी टाइम हो गया, तो हो सकता है कुछ बोलते हुए इन केस अगर कुछ <laughs> गलती हो जाए तो वो देख लेना यार, क्योंकि 2000 मैं आपको बात बता रहा हूँ 2015 की, और जनवरी 2015 की, तो जनवरी का सीज़न भी चल रहा है तो सोचा आप लोगों को बताया जाए। तो काफ़ी ठंड में गए थे हम लोग। तो होता क्या है, Revenue audit थे, सात ब्रांचेस का हमें ऑडिट करना था। ये बात है जम्मू एंड कश्मीर की। तो जम्मू एंड कश्मीर में हम लोग ऑडिट करने के लिए जाते हैं, सात ब्रांचेस का ऑडिट था। तो अब क्या हुआ कि सात ब्रांचेस वहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर कवर करनी थी। तो हमने क्या करा, पहले स्टार्ट करा Revenue audit. तो जनरली आप देखोगे बैंक के अंदर इफ आई करेक्टली रिमेंबर तो finacle software यूज़ होता है। तो फिनिकल जनरली बैंक्स के अंदर finacle software यूज़ होता है, तो वहाँ उस बैंक में भी finacle software ही यूज़ हो रहा था। तो पहला हम लोग करते हैं, पहला हम Revenue audit जब हम स्टार्ट करते हैं, पहला जब स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले हम उनकी गाइड गाइडलाइंस होती है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया हेड ऑफिस की, तो गाइडलाइंस पढ़ के जाते हैं और उसके बेसिस पर ही हम लोग Revenue audit को स्टार्ट करते हैं। पहली ब्रांच में जाते हैं कुछ ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है, ठीक है, और ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है। और जब हम दूसरी ब्रांच में जाते हैं तो ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है। जब तीसरी ब्रांच में जाते हैं तो क्या होता है कि वो ब्रांच पहले से छोटी होती है। तो जब तीसरे दिन हम जाते हैं, क्योंकि दो दिन के अंदर अब हमें आइडिया लग जाता है कि चेक किस तरीके से करना है, क्योंकि फर्स्ट ऑडिट था। तो बेसिकली एक मेरा फ्रेंड भी था मेरे साथ में, तो आ, अब क्या मतलब जो मतलब कलीग था साथ में, तो अब हमें पहले तो आइडिया था नहीं, तो हमें अब दो, दो ब्रांच करके आइडिया लग जाता है किस तरीके से हम लोगों को चेकिंग करनी है। तीसरे ब्रांच में हम लोग पहुंचते हैं, लेकिन दिक्कत ये होती है जैसे हम तीसरे ब्रांच में पहुंचते हैं तो हमें पता चलता है कि वो जो ब्रांच है वो काफ़ी छोटी है। मतलब उस ब्रांच ने सिर्फ दो लोन इशू कर रखे थे और दो लोन इस तरह इशू कर रखे थे, और मतलब जो थोड़े बहुत कस्टमर्स थे उसके ज़्यादा कुछ थे नहीं। तो जैसे हम पहुंचते हैं मैनेजर वैसे ही बोलता है कि सर क्या चेक करोगे इसके अंदर, ठीक है, कुछ मिलने मिलने वाला है नहीं आपको, तो क्या इसमें चेक करोगे आप। तो हम हम हमें भी लगा यार पता नहीं क्या मिलेगा इसके अंदर, क्योंकि उसके अंदर आप देखोगे जो एटीएम भी था ना इवन वो बैंक के बाहर ही था, पूरी उस मतलब ये मानो पूरी उस कॉलोनी के अंदर ज़्यादा कुछ लोग नहीं रहते थे।
तो उस कॉलोनी के अंदर एक ही बैंक था और वो भी बैंक का जो एटीएम था वो बाहर ही था। अब जैसे अगर बैंक को एटीएम के अंदर पैसे डालने हैं तो क्या करता था बैंक मैनेजर, खुद हाथ से लेता था जो भी उसके पास फंड होता था वहाँ पर बैंक के अंदर, तो खुद जाके एटीएम के अंदर डाल देता था। तो मतलब ये था और काफ़ी सिक्योर थी जगह वहाँ पर, वो काफ़ी सिक्योर जगह थी। अब मैं नाम वाम नहीं लूँगा किसी भी चीज़ का, बट हाँ मतलब काफ़ी सिक्योर जगह थी और काफ़ी सारी चीज़ें थी। बट वहाँ पे क्या था, दो ही लोन इशू कर रखे थे, कस्टमर्स थे थोड़े बहुत, लेकिन दो ही लोन्स इशू कर रखे थे। तो अब क्या होता है कि हम ऑडिट करना हम स्टार्ट करते हैं वहाँ पे जो तीसरी ब्रांच थी, तीसरी ब्रांच में हम ऑडिट करना स्टार्ट करते हैं, हमें पता चलता है कि वहाँ पे क्या होता है। अब एग्जैक्टली मैं आपको वही बोल रहा हूँ, एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं है, बट हुआ क्या था कि बेस रेट जैसे आरबीआई डिफाइन करता है, तो बेस रेट डिफाइन करता है, उसके ओवर एंड अबव क्या होता है कि जैसे जो भी बैंक है वो ओवर एंड अबव कुछ परसेंटेज भी चार्ज करता है। तो जैसे लेट से क्या होता है, और ये जो रेट जो होते हैं वो चेंज करते रहते हैं। तो क्या हुआ कि पहले जैसे लेट से एक साल पहले रेट था आठ परसेंट का, एक साल बाद रेट हो गया साढ़े नौ परसेंट का, तो डेढ़ परसेंट का अगर रेट बढ़ गया तो वो जो बैंक जो ब्रांच थी वो क्या कर रही थी, रेट को रिवाइज नहीं कर रही थी अपने सॉफ्टवेयर के अंदर, फिनिकल सॉफ्टवेयर के अंदर। तो जब रेट ही रिवाइज नहीं हो रहा था तो क्या हो रहा था कि अगर रेट ही रिवाइज नहीं हो रहा था तो क्या हो रहा था, जो रेवेन्यू था वो कम चार्ज हो रहा था। तो हम लोगों ने ये ऑब्जर्वेशन पकड़ी, एक दो ही लोन थे उसके अंदर और दो लोन, दोनों जो लोन थे वो अच्छे खासे अमाउंट के थे। तो काफी मेजर अमाउंट उस बैंक के लिए, उस उस ब्रांच के लिए बहुत मेजर अमाउंट था। मैंने कहा सर ये क्या कर रहे हो आप? <laughs> कह रहे यार पड़े रहते हैं हम लोग ऐसे ही, काम वाम कुछ होता नहीं है, तो इतना देखा ही नहीं हम लोगों ने कि रेट भी चेंज हो रहे हैं। तो ये चीज़ थी। तो मतलब उसके अंदर क्या हुआ, अब कई लोगों को क्वेश्चन हो सकता है कि कि ये तो सारी चीज़ें सेंट्रलाइज होती है। अब मेरे को नहीं पता अगेन उस समय पे क्या सिचुएशन थी एग्जैक्टली मुझे अभी याद भी नहीं आ रहा है, बट ये जो चीज़ थी वो मैं आपको फैक्चुअल चीज़ बता रहा हूँ जो हम लोगों ने रिपोर्टिंग करी थी, ठीक है। बट यही चीज़ थी, इसके अंदर क्या हुआ कि जो उनका रेट था वो उस समय पे मे भी हो सकता है कि वो सेंट्रलाइज नहीं हो, ठीक है, उस समय पे वो सेंट्रलाइज वाली प्रॉब्लम, क्योंकि यार उस समय पे इतना हम लोगों ने देखा भी नहीं कि सेंट्रलाइज होता है क्या होता है, बस हम लोगों की तो एक क्वेरी निकल गई, हम लोग सेटिस्फाई हो गए, प्रिंसिपल को रिपोर्ट कर दिया कि सर हमने क्वेरी निकाल दी, चमक गए उनके सामने, ठीक है। तो ये चीज़ थी। उसके बाद क्या था, उसी ब्रांच के अंदर कुछ उन्होंने चार्जेस चार्ज करने थे उनको, जैसे सिविल चार्जेस के, ठीक है, कुछ चार्जेस होते हैं फिफ्टी या सौ रुपए लगते हैं, पचास या सौ रुपए लगते हैं सिविल चेक करवाने के उस समय पर, तो ऐसे कुछ चार्जेस थे जो वो भी चार्ज नहीं कर रखे थे। तो काफी सारी वहां पे ऑब्जर्वेशन निकाली। अगेन जितना ज्यादा लीनियंट कोई बंदा होता है उतनी ज्यादा ऑब्जर्वेशन निकलती। तो पहले हमें लगा, मतलब वहां पे मेरे को हमें लगा कि कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन सबसे ज्यादा गलतियां हमें वहीं मिली। तो ये चीज थी। तो हम जब लोगों ने इतनी ऑब्जर्वेशन निकाल दी थी तो जो बैंक का जो मैनेजर था काफी इंप्रेस हो जाता है हमसे, पूछता है कि सर आप लोग क्या करते हो, मतलब आप लोगों की कितनी सैलरी है, है ना। तो इंप्रेस हो जाता है, पूछता है और कहता है यार आप लोग करते क्या हो, इतनी कितनी सैलरी ले रहे हो आप लोग। तो मेरा जो मतलब जो मेरे साथ जो मेरा जो कलीग था, तो उसके तरफ हम दोनों एक दूसरे को देखते हैं, मुस्कुराते हैं और, और हम लोग मतलब यही कहते हैं कि सर हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते, है ना। तो <laughs> ये चीज़ हुई। उसके बाद जब हमने ये ब्रांच खत्म करी तो हम नेक्स्ट जो ब्रांच फोर्थ ब्रांच में गए। जब फोर्थ ब्रांच में गए तो हमने वहाँ पे भी काफ़ी ऑब्जर्वेशन निकाली, ज़्यादा ऑब्जर्वेशन नहीं, मतलब काफ़ी मटेरियल अमाउंट नहीं था, बट स्टिल हम लोगों ने ऑब्जर्वेशन निकाली। तो हम वहाँ पर गए तो उन्होंने थोड़ा सा वो है, थोड़ा सा डरा दिया उन लोगों ने। फिफ्थ जो हमारी लोकेशन थी थोड़ा सा कश्मीर की तरफ थी और थोड़े से थोड़ा सा वहाँ की तरह थोड़ा सा माहौल उस समय पे ख़राब था, तो उन्होंने डरा दिया कि यार यहाँ पे थोड़ा सा माहौल ख़राब है, प्लस के जो कुछ ये बता रहे कि यहाँ पे इस जगह पे जाओगे तो कुछ सांप बिच्छू आ जाते हैं, है ना, और कुछ इस तरीके से जगह है जहाँ पर आपकी कुछ ऐसा लोकेशन है जो थोड़ी सी रिस्की है। तो उन्होंने बोला कि हमें रिकमेंड करा कि हाँ आगे मत जाओ, है ना, आप अपने देख सकते हो इसके अंदर, थोड़ा सा आगे मत जाओ। तो हम वही था, थोड़ा सा हम डर गए हम लोग भी कि यार हम लोगों ने कॉल करी अपने प्रिंसिपल को, उनको बताया कि सर इस तरीके से सिचुएशन है। उन्होंने बोला कि कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग यहीं तक छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं बात कर लेता हूँ आगे अगर इस तरीके की सिचुएशन है तो। तो उस समय पे फिर हम लोग वापस आ जाते हैं चार ब्रांच करके ही, तीन ब्रांच जो है वो नहीं करते फिर हम लोग। और इस तरीके से हमारा जो ऑडिट है वो कंप्लीट होता है। अपनी रिपोर्टिंग वोपोर्टिंग बनाते हैं, एक Revenue audit का कुछ आई थिंक फॉर्मेट भी होता है उसके अंदर, तो आ, उसका हम फॉर्मेट वॉर्मेट प्रिपेयर करके हम लोग आगे सबमिट कर देते हैं। तो ये था मेरा पहला Revenue audit का experience. अगर आप लोगों को जानना है कि मेरा रेवेन्यू स्टैट ऑडिट का भी पहला experience के बारे में अगर जानना चाहते हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताओ। अगर अच्छे खासे कमेंट आएंगे तो मैं श्योरली उसके ऊपर ही बनाऊंगा। बाकी आप लोगों को कैसी वीडियो लगी वो भी मेरे को, मेरे को कमेंट करके बताओ, और लाइक तो आप लोग कर ही देना, है ना, लाइक तो लाइक तो कर ही दोगे। अगेन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.